Akashvani Delhi प्रस्तुत करता है विशेष फोन इन कार्यक्रम Radio Doctor.
नमस्कार, Radio Doctor में आपका हार्दिक हार्दिक स्वागत। मैं हूं शालिनी मित्तल और शुरू हो गया है आपका पसंदीदा कार्यक्रम Radio Doctor, जो रखता है आपके स्वास्थ्य का ख्याल। और गर्मियां बहुत पड़ रही हैं, भीषण गर्मी है और इस गर्मी का प्रभाव हमारे शरीर के हर अंग पर पड़ता है। आज हम बात करेंगे गर्मी का प्रभाव हमारी आंखों पर कैसे पड़ सकता है। जी हाँ, आज का यही हमारा विषय है, समर्स एंड आई केयर, गर्मियों में हम अपनी नेत्र रक्षा कैसे करें। और आज के हमारे Radio Doctor हमारे साथ स्टूडियो में Dr. Manavdeep Singh, आप प्रोफेसर हैं Department of Ophthalmology, doctor RML Hospital, नई दिल्ली में। तो सबसे पहले हम डॉक्टर साहब का स्वागत करें। डॉक्टर साहब, बहुत बहुत स्वागत है आकाशवाणी के एफएम के स्टूडियो में आपका।
शुक्रिया, नमस्कार।
तो डॉक्टर साहब, विषय बहुत महत्वपूर्ण है और हमारे श्रोता जो हैं इस कार्यक्रम में हमसे जुड़ते हैं और अपनी समस्याओं को हमारे विशेषज्ञ के सामने रखते हैं और हमारे विशेषज्ञ उनका समाधान करते हैं। तो आज भी हम यही उम्मीद करते हैं कि हमारे सारे श्रोता हमसे अब तक जुड़ गए होंगे। तो कार्यक्रम शुरू कर रहे हैं, इंतजार है आप लोगों के प्रश्नों का। पर सबसे पहला प्रश्न मैं पूछ रही हूं डॉक्टर साहब से कि डॉक्टर, गर्मियां बहुत हैं और इन गर्मियों में आंखों की आम समस्याएं क्या होती हैं, ये भी जानना चाहूंगी, और साथ ही साथ एक नॉर्मल आंखों की क्या समस्याएं होती हैं, कुछ खास तौर पर गर्मियों में बढ़ जाती होंगी, तो मैं दोनों जानना चाहूंगी आपसे।
देखिए, गर्मियों के अंदर एक तो मौसम खुश्क होता है आजकल, अभी बारिश वगैरह नहीं शुरू हुई है, तो बारिश के बाद तो जैसे संक्रमण बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले अभी खुश्की आंखों में बढ़ जाती है, ड्राई आइज जैसे वो बढ़ जाती है। बच्चों के अंदर जो मार्च अप्रैल से ही शुरू हो जाता है, एक वर्नल केराटोकंजंक्टिवाइटिस जिसको बोलते हैं, एलर्जिक कंडीशन होती है, वो होते हैं। बाकी खेती में जब काम करते हैं तो आंख के अंदर आजकल चोट वगैरह जो है, आंख के अंदर कुछ भी जो है कटाई वगैरह जैसी होती है तो वो आंख के अंदर लगने का खतरा रहता है।
हम्म हम्म
और इसके अलावा जो है आंखों को धूल मिट्टी से फॉरेन बॉडी के आंख के अंदर गिरना, वो सब इस सीजन में ज्यादा होता है क्योंकि आंधी वांधी चलती रहती है।
जी जी, आंधी चलती है और बहुत गर्मी जब होती है तो भी अलग अलग तरह के चश्मे लोग इस्तेमाल करते हैं, तो वो भी हम जानेंगे कि किस तरह के चश्मे होने चाहिए, किस तरह की यूवी प्रोटेक्शन होनी चाहिए। और आप भी हमें मैसेज करके अपने प्रश्न और फोन करके अपने प्रश्न पूछ सकते हैं। हम लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक और लौटते हैं।
आप सुन रहे हैं विशेष फोन इन कार्यक्रम Radio Doctor.
कवि और हमारे जो फिल्मकार हैं और जो लिरिक्स राइटर्स जो होते हैं, गाने जो लिखते हैं डॉक्टर साहब, उन्होंने आंखों की खूबसूरती और आंखों की सुंदरता पे बहुत गाने रचे हैं। तो क्या कहना चाहते हैं अब, क्योंकि एक बहुत डेलिकेट ऑर्गन है और बहुत ज़रूरी ऑर्गन है जिससे हम दुनिया को देखते हैं, तो गर्मियां जब बहुत ज़्यादा पड़ती हैं तो यूवी रेज भी होती हैं जो बहुत हार्मफुल होती हैं, तो कैसे बचाव किया जाए सर?
जी। देखिए, यूवी रेज से बचने के पहले तो यह है कि आप जब धूप में जाते हैं, बाहर जाते हैं, तो यूवी प्रोटेक्टेड गॉगल्स पहनने चाहिए। जो गॉगल्स हैं जो बहुत सस्ते ये रेलवे प्लेटफॉर्म वगैरह पे मिलते हैं, उनके अंदर यूवी प्रोटेक्शन नहीं होती। तो आप अगर गॉगल्स खरीदने जाते हैं, किसी दुकान से खरीदते हैं, कोई भी ब्रांड का हो, ब्रांड से फर्क नहीं पड़ता, लेकिन उनके पास मशीन होती है चेक करने की, तो आप देखो कि उसके अंदर 99% यूवी प्रोटेक्शन होनी चाहिए। आप उसको बोलिए चेक करके दिखाइए हमें।
अच्छा, उसको चेक करने का कोई अलग इंस्ट्रूमेंट होता है?
मशीन मशीन होती है, अल्ट्रावायलेट प्रोटेक्शन कितनी है तो वो लीजिए।
मशीन होती है। अच्छा हम्म हम्म।
दूसरा जो है, आपको आंख को धोते रहना चाहिए। आंख के अंदर बहुत तेज धूप के अंदर आप कम निकले बाहर, जो डे के बिल्कुल जो पीक आवर्स होते हैं, सुबह दस ग्यारह से लेकर तीन चार बजे तक अवॉइड करें बाहर जाना।
हम्म हम्म
और आंखों को अगर आप स्पेशली अगर आप टू व्हीलर चलाते हैं तो उसके बाद बेशक आप दो किलोमीटर भी चले, उसके बाद आंखों को धोइए। तो ये सब चीज़ें जो है गर्मी के अंदर आपको आंख को बचाव करके रखती हैं।
जी, तो खाली सादे पानी से धोना ठीक रहता है कि उसमें कुछ मिलाकर धोया जाए?
नहीं नहीं नहीं, साफ पानी होना चाहिए, बस सादा पानी, हाँ जी, हाँ जी।
तो वो ठीक रहता है। जी, तो जब बाहर जाएं और बाहर से अंदर आएं घर में, तो दोनों समय इसको अपने आंखों को धोना चाहिए।
बाहर से जाने के टाइम कोई खास ज़रूरी नहीं होता, लेकिन जो ही बाहर से अंदर आते हैं, क्योंकि जाने अनजाने में कुछ भी हो, आपकी आंख में थोड़ी बहुत तो धूल मिट्टी गर्मी में जाएगी ही।
हम्म हम्म हम्म
तो वो स्पेशली जब अगर आप टू व्हीलर चलाते हैं तो उस वक्त आपकी आंख में ज़रूर कुछ ना कुछ जाता है।
जी जी, तो आ, हमारे श्रोता लाइन फोन लाइन से जुड़ गए हैं। डॉक्टर साहब पहले इनकी समस्या सुन लेते हैं।
हाँ जी,
हेलो जी, नमस्कार।
जी हेलो। नमस्कार मैम। डॉक्टर साहब के भी सादर प्रणाम।
जी डॉक्टर साहब सुन रहे हैं, आप प्रश्न कर लें।
हाँ जी, हाँ जी, नमस्कार जी, बताएं।
जी मैं मंगोलपुरी दिल्ली से बोल रहा हूँ।
हाँ जी, हाँ जी,
जी मैं सर बोल रहा हूँ कि मैं जब सिलाई करता हूँ, सिलाई का काम करते हैं, तो इसमें मतलब आँख का बचाव कैसे करें?
हाँ जी,
जी
आपकी उम्र कितनी है?
आँख जी उम्र जी अट्ठाईस वर्ष हो रहा है।
आपको कुछ भी नहीं करना, अगर आपको ठीक दिखाई देता है तो आप बिल्कुल काम करते जाइए, बेफिक्र रहिए, जितना मर्जी काम कीजिए। बस ये सीधा जैसे गर्मी के मौसम में खास तौर पे पंखे के सामने, एसी के बिल्कुल सामने मत बैठिए, और कुछ भी फर्क नहीं पड़ता।
जी।
और
जी आँख आँख लाल हो जाते हैं सर।
देखिए, लाल अगर हो जाती है तो आपको आंख को धो सकते हैं फ्रीक्वेंटली, दिन में चार पांच दफा धोएं। अगर उससे नहीं ठीक होता तो फिर आपको लाली का जो कारण एलर्जी हो सकती है, कुछ और समस्या हो सकती है, तो फिर वो आपको तो दिखाना पड़ेगा डॉक्टर को, तो देख के ही बताया जाएगा।
जी डॉक्टर साहब, आपने बताया था कि पानी से आंखों को धोना ठीक रहता है जब हम बाहर से आए धूल मिट्टी के लिए।
हाँ जी हाँ जी।
हमारे एक श्रोता हैं अरविंद, ये यमकेश्वर डिस्ट्रिक्ट पौड़ी गढ़वाल उत्तराखंड से मैसेज भेजकर हमसे पूछ रहे हैं कि बताइए कि क्या ड्राई आईज में कचरा गिरने पर पानी से धोना चाहिए कि नहीं?
बिल्कुल धोना चाहिए। पहला स्टेप तो हर चीज़ के लिए पानी से धोना ही है। और अगर आपकी आंख में कचरा गिर गया है और वो पानी धोने से नहीं निकला तो वो आपको रड़कता रहेगा। जैसे आंख के अंदर आपको फॉरेन बॉडी सेंसेशन जिसको बोलते हैं वो रहेगा।
हम्म।
और अगर रहता है तो फिर आप उसके लिए इंतजार मत कीजिए, आप इमीडिएटली डॉक्टर को दिखाइए, क्योंकि जो चीज़ आंख के अंदर गिर गई है अगर उसको इमीडिएटली नहीं निकाला जाएगा तो फिर वो इन्फेक्शन हो जाता है, उसका संक्रमण हो जाता है और उससे नज़र के ऊपर असर पड़ सकता है जो कि ता जिंदगी रहेगा। तो इसलिए उससे बचना चाहिए।
तो ये कैसे डॉक्टर साहब पता लगेगा उन्हें कि इस समय हमें जाना चाहिए? मतलब पेन होगा क्या, कैसे उन्हें?
पेन पेन तो ज़रूरी नहीं है, पेन तो थोड़ा देर में आता है, लेकिन आंख के अंदर अगर कुछ पड़ा होगा तो वो एकदम से कोई मिस नहीं कर सकता उसको, किरकिराहट उसको रहेगी रहेगी।
हम्म हम्म। जी जी, किरकिराहट सी हो। जी जी जी। हमारे एक श्रोता है, इन्होंने नाम नहीं लिखा है पर उन्होंने लिखा है गर्मियों में आंखों की क्या विशेष देखभाल करें। तो हम बता दें आपको कि आज पूरा ही कार्यक्रम हमारा इसी पर केंद्रित है, तो आप कंप्लीट हमारा पूरा चार बजे तक ये कार्यक्रम सुनिए और आपको पता चलेगा, क्योंकि आज का विषय ही हमारा ये है समर्स एंड आई केयर। तो कृपया पूरा कार्यक्रम सुने और अगर आप और कुछ पूछना चाहते हैं तो आप हमें मैसेज कर सकते हैं। नाम जरूर लिखिए जिससे हमें पता लगे कि आप कौन हैं और कहाँ से हमें प्रश्न कर रहे हैं। ये मैसेज हमें भेजा है नेहा ने मुंबई से। Please suggest a good eye drop for dry eyes, ये इन्होंने पूछा है। नाम तो हम नहीं लेते हैं आ, किसी पर। ड्राई आईज की जो समस्या है डॉक्टर साहब, ये क्या बढ़ जाती है गर्मियों में?
देखिए ऐसा है, ड्राई आइज की समस्या गर्मी में थोड़ी सी बढ़ती तो है ही, लेकिन जितना ड्राई आइज का शोर है समाज के अंदर, मुझे लगता है ये काफी इंडस्ट्री ड्रिवन है, इतनी ड्राई आई नहीं होती है।
हम्म
ड्राई आई है और गर्मी में बढ़ती है, लेकिन इतनी नहीं है जितना इसका शोर होता है।
जी।
तो इससे बचने के लिए आई ड्रॉप्स जो है लुब्रिकेंट ग्रुप के आई ड्रॉप्स होते हैं, वो बहुत सारी कंपनियां बनाती है, लगभग हर कंपनी बनाती है, और उसको आप यूज कर सकते हैं।
हम्म
और ड्राई आईज के लिए अगर किसी को बहुत ज्यादा है, जो जैसे जोड़ों के दर्द वगैरह, रूमेटॉइड आर्थराइटिस वगैरह के साथ जो ड्राई आई होती है वो काफी ज्यादा सीरियस होती है, उसके लिए डॉक्टर को कंसल्ट करना बेहद जरूरी होता है। और उसमें साइक्लोस्पोरिन ए वगैरह कुछ ऐसी सीरियस दवाइयां होती हैं जो कि देनी पड़ती हैं।
तो ये ड्राई आईज पहली बात की होती क्यों है? और आपने कहा कि आजकल बहुत ज्यादा सुनने में आ रहा है, तो क्या लैपटॉप का ओवर यूज, फोन का ओवर यूज, ये कारण है कि कुछ और कारण है?
देखिए पहला पहला कारण तो इसका है, जो मेरा पर्सनल ओपिनियन है, मैं गलत हो सकता हूं कि ये इंडस्ट्री ड्रिवन है।
हम्म हम्म। अच्छा, वो आपने कहा जी।
ड्राई आइज जो है अक्सर जो होती है वो लेडीज में होती है, जब माहवारी खत्म होती है उसके बाद जो है ड्राई आइज ज्यादा हो जाती है।
हम्म।
और जो है इसके अलावा लैपटॉप का यूज वगैरह से क्या होता है कि वो टेम्परेरी ड्राई आई होती है, वो परमानेंट नहीं होती है। क्या होता है कि जब हम कोई भी स्क्रीन को देखते हैं तो हमारा ब्लिंक रेट जो है झपकने का आंख को, वो जो है नॉर्मली जो तेरह चौदह होता है वो कम रह जाता है, वो आठ दस रह जाता है।
जी।
तो उससे जो आंख के जो आंसू होते हैं बाहर जिनकी लेयर बनी होती है, टीयर फिल्म जो होती है, वो पूरी तरह से वो मूवमेंट नहीं होती उसके अंदर, तो वो खुश्की आने लगती है। दूसरा क्या है कि हम आंखें ज्यादा चौड़ी खोल के, ज्यादा खोल के रखते हैं जब आप स्क्रीन को देख रहे हैं, स्पेशली जब कंप्यूटर को देख रहे होते हैं तो आंख को बहुत ज्यादा खोल के रखते हैं, तो उससे जो है इवेपोरेशन हो जाती है, उड़ जाते हैं टीयर्स जो है, इतने थोड़े से फ्रैक्शन ऑफ ए सेकंड से ही बड़ा फर्क पड़ता है।
नुकसान करता हो। अच्छा। हम्म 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 हम्म। अच्छा। सरफेस एरिया बढ़ जाता है तो जी जी।
हाँ, सरफेस एरिया बढ़ जाता है तो वो उड़ जाते हैं, तो उससे टेम्परेरी ड्राइनेस होती है।
हाँ जी। हम्म।
ये कोई बीमारी नहीं होती है, ये तो नॉर्मल एक बॉडी की रिस्पॉन्स है। तो इसके लिए आपको आंखों को थोड़ी थोड़ी देर में बंद कर लेना चाहिए, पूरा टाइट बंद कर लेना चाहिए, थोड़ी देर के बाद फिर खोल लें, काम करने लगे और फिर बाहर अगर आपके कमरे के अंदर खिड़की वगैरह है तो खिड़की से बाहर थोड़ा दूर देखें, फिर से काम करें। और अगर आपको फिर भी ज्यादा अगर कोई सिम्टम्स आने लगे तो फिर आप जो है लुब्रिकेंट आई ड्रॉप्स यूज कर सकते हैं।
जी, और ये जो लुब्रिकेंट आई ड्रॉप्स यूज करते हैं तो इसकी भी कोई फ्रीक्वेंसी होती है डॉक्टर साहब के दिन में कितनी बार यूज करें?
नहीं, अगर किसी को स्पेसिफिक कोई बीमारी नहीं है तो दो तीन दफा, दो दफा तीन दफा काफी होता है मैक्सिमम, ज्यादा की जरूरत नहीं होती।
अच्छा, ओके। हमारे एक श्रोता फोन लाइन पर जुड़ गए हैं। हेलो हेलो जी नमस्ते।
हेलो हाँ जी नमस्ते मैम। हाँ जी एस चट्ठा बोल रहा हूँ डॉक्टर साहब को भी नमस्ते।
जी चड्ढा जी अपना प्रश्न करें।
नमस्ते जी।
हाँ डॉक्टर साहब मेरा क्वेश्चन ये है कि समर में जैसे आप बता रहे हैं आई की केयर के बारे में नॉर्मल व्यक्ति जिसको कोई प्रॉब्लम ना हो और जिसका कैटरैक्ट का ऑपरेशन हुआ हो तो उन दोनों में क्या क्या अलग से कोई प्रिकॉशन करना चाहिए?
नहीं जी, कोई अलग से प्रिकॉशन नहीं है, दोनों के लिए सब ठीक होता है। जैसे बाकी सबके लिए हम बात कर रहे हैं, जो पूरे प्रोग्राम में आप सुन रहे हैं और सुनते रहेंगे, वैसे ही सबके लिए, बेशक ऑपरेशन हुआ हो या ना हुआ हो।
जी आ, हमें आ, हमारे श्रोता ने लिखकर भेजा है, जिनका मैंने प्रश्न मैसेज पे लिया था कि गर्मियों में क्या विशेष देखभाल चाहिए, अपना नाम उन्होंने लिखकर भेजा है। मान्या सिंह है उत्तर प्रदेश प्रतापगढ़ से। इन्होंने ये भी लिखा है कि ज्यादा देर तक ध्यान केंद्रित करने पर आंखें गर्म हो जाती हैं तो क्या करें, जैसे पढ़ाई करने पे या टीवी देखने पे। तो आपने काफी कुछ तो डॉक्टर साहब अभी बताया कि थोड़ा रेस्ट देना चाहिए उन्हें बीच में।
हाँ जी, हाँ जी, रेस्ट देना चाहिए। और अगर आपको गर्मी में ज्यादा आपको दिक्कत होती है, आपके घर में कोई कूलिंग का सिस्टम नहीं है, तो आप थोड़ी सी बर्फ सूती कपड़े में लेकर आंख के ऊपर लगा सकते हैं।
ठीक। हम्म। अच्छा, ठंडी सिकाई टाइप की जो होता है।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी।
जी जी। सुशील ठाकुर हमें लिख रहे हैं, कहाँ से लिख रहे हैं ये तो नहीं बता रहे हैं, पर इन्होंने लिखा है मेरे आंखों में पानी गिरता है आंखों से और कंटिन्यूअस रहता है ये ऐसे आंखों से गिरना, और पांच साल से ऐसा हो रहा है। तो इनको कुछ आप बताना चाहेंगे कि क्या विशेष ये करें?
इनकी उम्र नहीं पता ना? नहीं नहीं
उम्र तो आप अगर हमें सुन रहे हैं सुशील जी तो हमें मैसेज करके उम्र भी लिखें, डॉक्टर साहब जानना चाहते हैं कि आपकी उम्र कितनी है, और हम ये फिर प्रश्न बाद में लें सर फिर डॉक्टर साहब।
नहीं नहीं नहीं, कोई बात नहीं।
अच्छा हम्म
जो जिस जैसे ये मेल हैं और उम्र मुझे लगता नहीं कि बहुत ज्यादा होगी। एक तो ये होता है कि पानी अगर आंखों में आता है, सबसे पहली चीज जो हमने एक्सक्लूड करनी होती है वो है कि कोई रास्ता तो नहीं बंद, क्योंकि नॉर्मली जो आंसू हैं आंख की सफाई के बाद वो एक छेद होता है आंख के अंदर, उस छेद के जरिए जो आईलिड्स के अंदर होता है उसके जरिए वो नाक में चले जाते हैं और ये 24 आवर सब में चलता रहता है।
हम्म।
तो अगर वो बाई चांस किसी कारणवश, स्पेशली अगर नाक की कोई किसी को एलर्जी वगैरह रहती है तो उससे वो रास्ता कई बार बंद हो जाता है, तो आंसू जो है वो अपने नॉर्मल तरीके से ड्रेन नहीं हो पाते, तो ये इसको एक्सक्लूड करना जरूरी होता है। दूसरा कि अगर किसी को एलर्जी वगैरह अगर होती है तो उससे भी पानी लगातार आता रहता है।
हम्म।
इसके अलावा अगर किसी को चश्मे की जरूरत हो लेकिन वो चश्मा ना लगाए, आंखों पे जोर पड़ता है, उससे भी पानी आने लगता है। और इसके अलावा ड्राइनेस जब किसी को ज्यादा हो जाती है तो कई बार उससे भी रिएक्टिव टीयर सिक्रेशन बढ़ जाता है।
अच्छा, ड्राइनेस में भी ऐसा होता है।
ड्राइनेस से भी कई बार जो है पानी बढ़ जाता है।
अच्छा, तो ये फिर चेकअप से ही पता चलेगा।
तो ये सब चीजें हैं जो कि एक इंडिविजुअल को चेकअप से ही पता लगेंगी।
जी जी, तो आप जरूर नेत्र एक विशेषज्ञ के पास जाइए और चेकअप कराइए सुशील जी, तो सही जो कॉज है वो पता लगेगा, तो फिर इसका इलाज किया जा सकता है। ये हमें लिखकर भेजा है उमेश कुमार ने खयाला से, और ये लिख रहे हैं कि आंखों में कभी कभी पानी आता है और पलकों में कभी खुजली भी होती रहती है, ये जानना चाह रहे हैं।
ये चीजें गर्मी के अंदर नॉर्मल होती हैं और एलर्जी होती है, इनके सिर्फ पानी से धो लेना चाहिए और ठंडे पानी से और ठंडी सिकाई करनी चाहिए। मेरा ख्याल है ऐसे में किसी दवाई वगैरह की जरूरत अक्सर नहीं होती है।
जी, ओम प्रकाश खंडेलवाल जी हमें लिख रहे हैं मैसेज के जरिए, डॉक्टर साहब इनकी उम्र 62 इयर्स है और ये कहते हैं कि मोबाइल देखते समय 20 मिनट बाद मैं पलक झपकता हूं तो आंखों में ऐसा लगता है कि आंखों में कुछ गिर गया है या ऐसा लगता है जैसे पानी आ रहा है आंखों में, तो ये क्या ज्यादा देखने के कारण होगा मोबाइल?
ये ये सब ज्यादा देखने की वजह से है। और जब मैंने बताया कि ब्लिंक रेट कम हो जाता है, ये कह रहे हैं कि मैं 20 मिनट तक झपकता हूँ उसके बाद ज्यादा झपकता हूँ, तो ये एकदम बहुत ही कम फ्रीक्वेंसी, आपको ज्यादा झपकना चाहिए आंखों को, बीच बीच में जोर से बंद भी करना चाहिए और इतना कंटिन्यूअस आप मोबाइल मत देखिए, क्योंकि इससे तो फिर आपकी टेम्परेरी ड्राइनेस जो है वो बार बार करने से, ऐसे रहने से परमानेंट में कन्वर्ट हो जाएगी, तो फिर वो मत कीजिएगा।
हम्म हम्म जी।
थोड़ा स्क्रीन टाइम कम कीजिए। वैसे भी आपकी उम्र बासठ साल हो चुकी है तो आपको थोड़ा सा कम कीजिए इस चीज को।
हम्म। और मुझे लगता है डॉक्टर साहब ये तो सबके लिए आपकी समझाइश होगी, क्योंकि बच्चे भी बहुत देखते हैं आजकल मोबाइल पे, कंटिन्यूअस खेलते रहते हैं वो गेम्स, तो उन्हें भी ब्रेक लेना चाहिए।
अब ये बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, बच्चों को हाथ में, छोटे बच्चों के हाथ में मोबाइल देना तो एक बहुत ही खतरनाक चीज है।
जी।
उनको सिर्फ ये नहीं होती, ऐसी प्रॉब्लम नहीं होती, उनका चश्मे का नंबर लग जाता है।
अच्छा।
पहले हमारे जो टेक्निकली अगर आप देखें, अगर हमारे साइंटिफिकली देखें तो 18 साल से बड़े बच्चे को चश्मा नहीं लग सकता माइनस नंबर का, लेकिन आजकल जो है हर एज पे 20, 22, 25 साल की उम्र तक भी कई लोगों को, बच्चों को लग जाता है, क्योंकि इतना ज्यादा स्क्रीन टाइम बढ़ चुका है, ये बहुत ही नुकसानदेह होता है।
जी, और भी बात करेंगे हम गर्मियों में कैसे आंखों की रक्षा आप कर सकते हैं, आंखों को कैसे स्वस्थ रख सकते हैं। हमारे साथ हमारे स्टूडियो में Dr. Manavdeep Singh हैं जो नेत्र रोग विशेषज्ञ हैं, डॉक्टर RML Hospital नई दिल्ली में। मैं हूं आपकी दोस्त शालिनी मित्तल। इसी तरह से हम बने रहेंगे चार बजे तक आपके साथ, तो अपने प्रश्न भेजते रहिए।
आप सुन रहे हैं विशेष फोन इन कार्यक्रम Radio Doctor.
Welcome back. आप हैं कार्यक्रम Radio Doctor में और आज का हमारा विषय समर्स एंड आई केयर, गर्मियों में नेत्र सुरक्षा कैसे करें। हमारे विशेषज्ञ हैं Dr. Manavdeep Singh. आप नेत्र रोग विशेषज्ञ हैं, प्रोफेसर हैं डॉक्टर RML Hospital नई दिल्ली में, और मैं हूं आपके साथ आपकी दोस्त शालिनी मित्तल। हमारे एक श्रोता फोन लाइन पर जुड़े हुए हैं। डॉक्टर साहब, हेलो।
हाँ जी,
हेलो प्रोग्राम एग्जीक्यूटिव शालिनी मित्तल जी को रघुविंदर सिंह का नमस्कार।
जी, नमस्कार जी, आप प्रश्न करें, डॉक्टर साहब सुन रहे हैं आपको।
डॉक्टर साहब को सादर प्रणाम।
प्रणाम जी।
डॉक्टर साहब, मेरा पहला सवाल ये है कि आपने बताया कि गर्मियों में धूप में टू व्हीलर ड्राइव करते वक्त यूवी प्रोटेक्टेड गॉगल्स लगाने चाहिए, लेकिन जिन लोगों को नजर का चश्मा लगा हुआ है दूर और पास का, उनको आप क्या एडवाइस करेंगे?
हाँ जी,
नंबर टू, जो ये हम आई ड्रॉप डालते हैं उसको केमिस्ट ये बताते हैं इसको खोलने के बाद इसकी वैलिडिटी सिर्फ एक मंथ तक है। कुछ ऐसे आई ड्रॉप भी आते हैं जिनकी शेल्फ लाइफ काफी टाइम तक होती हो, कृपया बताने का कष्ट कीजिए।
बहुत बहुत धन्यवाद जी। डॉक्टर साहब बता रहे हैं।
पहले मैं आखिरी सवाल का जवाब दूंगा कि शेल्फ लाइफ जो है ये ना एक एक्चुअली लीगल रिक्वायरमेंट है, उनका लिखना कि एक महीने के अंदर जो है दवाई खराब हो जाती है। ये उस जमाने में होता था जब शीशे की शीशियां होती थी जो ग्लास की बनी होती थी और उसके ऊपर प्लास्टिक के ढक्कन होते थे, तो वो टूट जाते थे तो उससे इन्फेक्ट हो जाता था। आजकल जो है, हालांकि लिखा तो कानूनी तौर पे ये होता है कि एक महीने के अंदर ही इस्तेमाल करें, लेकिन अगर आप दवाई को फ्रिज में रखते हैं और आपकी दवाई की शीशी जो है टूटती फूटी नहीं है, ढक्कन इधर उधर गिरता नहीं है, तो आप उसको सेफली डेढ़ दो महीने तक इस्तेमाल कर सकते हैं किसी भी दवाई को। बाकी कुछ ऐसी दवाइयां हैं जिनका की पैकिंग ही बहुत ही एक्सपेंसिव और बढ़िया पैकिंग होती है, उनके ऊपर लिखा होता है कि इनको दो या तीन महीने तक आप इस्तेमाल कर सकते हैं, तो इसमें कोई ऐसी खास बात नहीं है। दूसरा आपने सवाल पूछा था कि अगर आप, मैंने ये बोला था कि टू व्हीलर को अगर चलाते हैं तो चलाने के बाद इमीडिएटली आंख को धो लें। मैंने ये नहीं कहा था कि टू व्हीलर को चलाते समय काला चश्मा लगाएं, वो कोई भी चश्मा लगा सकते हैं। आप अगर हेलमेट पहनते हैं तो हेलमेट को आगे से कवर कर सकते हैं वाइजर से, उससे आंख के अंदर धूल मिट्टी नहीं जाएगी। और अगर आप चश्मा कोई लगाते हैं नजर का तो वो नॉर्मल चश्मा लगाएं आप, वो आप फोटोक्रोमेटिक भी लगा सकते हैं अगर आप लेना चाहें तो वो फोटोक्रोमेटिक लेंसेज जो होते हैं वो अंदर सफ़ेद हो जाते हैं और धूप में जाने पे काले हो जाते हैं, तो वो थोड़ा सा हेल्प करते हैं।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद प्रश्न करने के लिए। डॉक्टर साहब, आपने बताया कि चश्मा जरूर लेकिन लगाएं, अच्छा क्वालिटी का चश्मा, यूवी प्रोटेक्ट जो करे वैसा चश्मा लगाएं। पर कई बार ये होता है जब बहुत गर्मी होती है तो चश्मा लगाते हैं तो नाक के आसपास थोड़ा पसीना जैसे आता है, फेस पे पसीना आ जाता है, तो उससे कभी कभी स्किन एलर्जी भी हो जाती है। तो इस पे क्या करें, किस तरह का सॉल्यूशन?
देखिए, ये सारा ना फ्रेम के ऊपर डिपेंड करता है।
हम्म
चश्मे का जो फ्रेम होता है, जो मेटल फ्रेम्स होते हैं ना, कई किस्म के मेटल होते हैं।
हम्म
एक मेटल होता है और मेटल के ऊपर एक्रेलिक की उसके ऊपर प्लास्टिक की कोटिंग होती है, वो तो ठीक रहता है।
जी,
लेकिन अगर आप देखने में मतलब ज्यादा सुंदर लगना है, कई, कई लोग जो है ज्यादा पतला चश्मा पसंद करते हैं, तो डंडी जो होती है उसकी वो मेटल की होती है, तो वो डायरेक्ट टच करती है स्किन के साथ, उससे एलर्जी होती है।
हम्म
जनरली जो हम रिकमेंड करते हैं कि डंडी या तो वो प्लास्टिक से एक्रेलिक से कवर्ड होनी चाहिए या एक्रेलिक की ही होनी चाहिए, तो वो जो है उससे स्किन एलर्जी नहीं होती है।
अच्छा, हम्म
और अगर होती है किसी को तो फिर आपके पास कोई और कोई रास्ता नहीं है सिवाय चश्मा बदलने के।
हमारी श्रोता हैं अदिति, वेस्ट दिल्ली में रहती हैं और इन्होंने लिखा है कि इनकी उम्र 25 साल है। इनका प्रश्न है कि आंखों के नीचे की स्किन बहुत ड्राई हो जाती है, इसके लिए क्या बताएंगे आप? स्किन के लिए ही बात कर रही हैं कि आंखों के नीचे की बहुत डेलिकेट स्किन होती है।
स्किन की तो डेलिकेट स्किन होती है, तो ये जो है ना, अगर आप कोई भी अच्छा मॉइस्चराइजर वगैरह यूज कर सकते हैं अगर आपको ऐसी स्किन की ड्राइनेस की है, और अगर आपको फिर भी तकलीफ रहती है कोई भी आप, तो फिर आप स्किन के डॉक्टर से मिलें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा।
जी, बहुत सारे प्रश्न आ रहे हैं लेकिन जनरल आईज की प्रॉब्लम्स पे आ रहे हैं। अगर हमारे पास समय रहेगा हम जरूर उनको शामिल करेंगे, लेकिन अभी हम फिलहाल गर्मी पर ज्यादा केंद्रित कर रहे हैं अपने प्रश्नों को कि गर्मी में हम आंखों की सुरक्षा कैसे करें। तो जो आपने चश्मे का बताया डॉक्टर साहब, एक और समस्या होती है, जैसे आंखों में कोई परेशानी हुई तो डॉक्टर्स जनरली स्टेरॉइड्स दे देते हैं, तो उसका आ, कुछ फर्क होता है? गर्मियों में ज्यादा नुकसानदायक होती है या स्टेरॉइड्स लेने चाहिए?
देखिए, स्टीरॉयड जो है वो किसी स्पेसिफिक अगर बीमारी ऐसी हो जिसके अंदर स्टीरॉयड ज़रूरी है वो तो ज़रूरी है, लेकिन स्टेरॉइड्स का हमारे यहाँ ना, हमारे देश में बहुत ज़्यादा ओवर द काउंटर मिल जाती हैं, जो कि बहुत ही रिस्ट्रिक्टेड यूज होना चाहिए इनका।
हम्म
और ख़ास तौर पे मैं बताना चाहूँगा बच्चों में बच्चों में एक एलर्जी की बीमारी होती है जिसको हम टेक्निकली बोलते हैं वर्नल केराटोकंजंक्टिवाइटिस, और उसको साधारण भाषा में स्प्रिंग कटार बोला जाता है। उसके अंदर आंखों में पानी बहुत आता है, खुजली होती है, बच्चे की आंखें बंद होने लगती हैं थोड़ी थोड़ी, और देखने में जो सफेद वाला हिस्सा है आंखों का वो उसमें पीलापन आने लगता है। लेकिन इन सभी चीजें, किसी भी चीज से ये बीमारी कितनी भी हो, इससे नजर खराब नहीं होती। लेकिन अगर इसके लिए जो इलाज होता है वो स्टीरॉयड यूजेज होता है। लेकिन स्टीरॉयड यूजेज हम बिल्कुल जब बहुत ज्यादा तकलीफ है थोड़े दिनों के लिए, दस पंद्रह दिन के लिए देते हैं।
हम्म हम्म
और बड़े कॉमनली ये होता है कि लोग सोचते हैं कि अरे ये तो दवाई रामबाण है, ये तो बस ठीक हो गए, अब इसको डालते रहो। चार छह महीने डालते रहते हैं। उससे होता क्या है कि बच्चे की जो है ये खुजली पानी तो ठीक हो जाता है, उसकी नज़र डैमेज हो जाती है, उसको सफ़ेद या काला मोतिया या दोनों हो जाते हैं और नज़र हमेशा के लिए उसकी ख़त्म हो जाती है। और हमारे देश में हर साल कई हज़ार बच्चे अंधे हो जाते हैं। और यह तकलीफ जो है अक्सर ये मार्च अप्रैल से शुरू होकर सितंबर अक्टूबर तक यह एलर्जी चलती रहती है और जनरली तीन चार साल की उम्र से शुरू होती है और अठारह साल की उम्र तक ये रहती है, उसके बाद ऑटोमेटिकली ठीक हो जाती है।
हम्म।
तो इस चीज़ का खास ध्यान रखें कि स्टीरॉयड का यूजेज डॉक्टर के सुपरविजन के बिना और रिपीटेड कंसल्टेशन के बिना, रिपीटेड कंसल्टेशन में रिपीट करना चाहूंगा कि बार बार डॉक्टर को दिखाना जरूरी होता है अगर आपका स्टीरॉयड का यूजेज कर रहे हैं तो।
जी जी जी। जी जी। जैसा आपने कहा कि किसी डॉक्टर ने अगर एक हफ्ता लिखा है तो वो बोले कि ठीक नहीं हुआ है तो मैं और एक हफ्ता रिपीट कर लूं, तो वो नुकसान कर सकता है।
एक वो रिपीट ना करें जब तक आप डॉक्टर से दोबारा कंसल्ट ना करें तो।
डॉक्टर ना बोले। जी जी जी। और कई बार ये भी होता है डॉक्टर साहब कि उसको कैसे बंद करना है उसमें भी वो धीरे धीरे करके उसको बंद किया जाता है, ऐसा भी होता है।
हाँ, अक्सर बहुत सारी ऐसी होती हैं तकलीफें, अगर इसको लंबे समय तक दिया जाए तो इसको धीरे धीरे बंद करना होता है, लेकिन अगर शॉर्ट टर्म के लिए एक दो हफ्ते के लिए दिया गया तो फिर एकदम से बंद कर सकते हैं।
हम्म। उस जी। आपने आई ड्रॉप के बारे में भी डॉक्टर साहब बताया था, ड्राई आईज के लिए भी, और भी स्टेरॉइड्स अगर यूज होते हैं तो वो भी ड्रॉप्स के फॉर्म में ही होते हैं। तो हमारी ये श्रोता है, इन्होंने जानना चाहे कि आई ड्रॉप डालने के बाद कितनी देर बाद आंख खोलनी चाहिए?
एक मिनट तक बंद करना ठीक रहता है, काफ़ी रहता है।
हम्म।
बाकी I think ये काफ़ी यंग पर्सन है तो इनको यूट्यूब वगैरह देखते होंगे, आप यूट्यूब पे जाके देख सकते हैं how to apply eye drops, उस पे आपके डजन्स आ जाएंगे, काफ़ी दर्जनों आपकी वीडियो आ जाएगी।
जी।
उनमें से एक हमारी बनाई हुई वीडियो भी है, राम मनोहर लोहिया हॉस्पिटल से दो मिनट की वीडियो है।
अच्छा। जी। तो हम्म।
उसको जो है जो लोग लंबे समय तक दवाई इस्तेमाल करते हैं, जैसे ड्राई आइज के पेशेंट हैं या काले मोतिये के पेशेंट हैं, तो दवाइयाँ कैसे डाली जाएं, उसका बेस्ट यूज़ कैसे किया जाए और उसके साइड इफेक्ट कम से कम कैसे किए जाएं, वो सब चीज़ें उसके अंदर हमने दिखा रखी हैं।
हम्म। जी, ये प्रश्न किया था हमसे पुष्कर देवदिली जी ने, और उन्होंने अपना एज नहीं लिखी है, लेकिन आजकल तो सभी लोग फोन फोन पे देख सकते हैं जाकर।
हाँ जी, हाँ जी।
तो जैसा डॉक्टर साहब ने कहा, आप RML की जो ये यूट्यूब पे जाकर आप देख सकते हैं।
RML की यूट्यूब पे शायद नहीं होगा वो, या तो मेरे नाम से होगा आप, या फिर जो है आप how to apply eye drops अगर लिखेंगे तो मिल जाएगा, या मेरा नाम लिखेंगे तो भी मेरे मिल जाएगा।
हम्म। अच्छा, ठीक है, तो आप कोशिश कर सकते हैं। और काफी कुछ तो डॉक्टर साहब ने यहाँ भी बता दिया है। हमारे एक श्रोता फोन लाइन पर जुड़े हैं। हेलो
हेलो।
जी, आप सुन रहे हैं रेडियो डॉक्टर, नमस्कार, आपका स्वागत है।
जी नमस्कार।
जी, प्रश्न करें, नाम पहले बता दें, कहाँ से बोल रही हैं, कौन बोल रही हैं?
जी thank you. मुझे हाँ। पीतमपुरा से अनीता वर्मा।
जी अनीता जी, बताएं, अपने प्रश्न करें।
जी हाँ, एक प्रश्न है मेरा, क्या कोई भी आई ड्रॉप्स हो, जैसे आप समर में आजकल फ्रिज में ही रखें या बाहर? और दूसरा सवाल है, जैसे ऑपरेशन होता है लोगों का, आई ऑपरेशन, कैटरेक्ट का, तो वो कहते हैं कि लोग कहते हैं कि दो साल बाद दोबारा कराओ, रिपीट कराओ, क्या ये इसमें सत्य है कुछ? बस ये दो बताइए सर मुझे।
जी जी, डॉक्टर साहब बता रहे हैं कि आई ड्रॉप को क्या हमेशा फ्रिज में रखना चाहिए गर्मियों में?
देखिए, फ्रिज में रखने से हमेशा अच्छा रहता है। एक तो ठंडक मिलती है, जब आप आंख को डालेंगे तो वो सूदिंग होता है।
हम्म
दूसरा, दवाई की लाइफ बढ़ जाती है। और जो दूसरी इन्होंने बात कही है कि कैटरेक्ट के ऑपरेशन के बाद दोबारा हो जाता है, कैटरेक्ट कभी भी दोबारा नहीं होता।
हम्म।
लेकिन ये है कि जब हम कैटरेक्ट का ऑपरेशन करते हैं तो साथ में लेंस भी डालते हैं। लेंस को डालने के लिए हम जो कैटरेक्ट जो हम पूरा नहीं निकालते, उसकी एक झिल्ली होती है, झिल्ली को छोड़ दिया जाता है ऑपरेशन के टाइम पे। वो कुछ समय के बाद वो झिल्ली जो है पारदर्शिता उसकी खत्म हो जाती है। तो उसको एक माइनर सा प्रोसीजर होता है लेजर, जो कि ओपीडी में ही हो जाता है। उससे जो है वो झिल्ली को काट के उसको साफ कर दिया जाता है और नजर दोबारा साफ हो जाती है। और उसके बाद अगर वो एक बार पूरा हो जाए तो वो भी झिल्ली दोबारा कभी जिंदगी में नहीं आती है।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद अनीता जी प्रश्न करने के लिए। और एक छोटा सा ब्रेक लेंगे और फिर लौटेंगे। प्रश्न हमारे पास बहुत सारे आ रहे हैं आंखों से संबंधित, पर हम चाहेंगे कि गर्मी में आंखों की सुरक्षा कैसे करें। अगर इस विषय पर आप और ज्यादा जानना चाहते हैं तो हमें जरूर लिखें और हमारे लिखने के लिए nine eight six eight one zero seven zero seven zero प्रश्न डायरेक्ट करना चाहें, डॉक्टर से बात करना चाहें तो फोन लाइंस भी खुली हैं।
आप सुन रहे हैं विशेष फोन इन कार्यक्रम Radio Doctor.
आप हैं कार्यक्रम Radio Doctor में, मैं हूं शालिनी मित्तल और मेरे साथ आज के radio doctor doctor Manavdeep Singh. आप प्रोफेसर हैं, नेत्र रोग विशेषज्ञ हैं, डॉक्टर RML Hospital नई Delhi में। डॉक्टर साहब ने समय निकाला है, चार बजे तक हमारे साथ स्टूडियो में रहेंगे और गर्मियों में आंखों की कैसे सुरक्षा की जा सकती है, खासतौर पर इस विषय पर हम बात कर रहे हैं। पर डॉक्टर साहब, बहुत सारे हमारे श्रोता हैं जिन्होंने आंखों की बहुत अन्य समस्याओं पे भी बात की है, फिर हमें मैसेज लिखकर भेजा है। आपकी अगर आज्ञा हो तो मैं उनको भी शामिल कर लूं।
जरूर कीजिए।
जी, शैली जी लिख रही हैं दिल्ली से कि आंखों में काजल लगाना सही है कि नहीं, बताएं।
देखिए, काजल डॉक्टर्स लोग हम लोग जनरली रिकमेंड नहीं करते हैं, लेकिन इस पे खास प्रिकॉशन एक ये है कि एक तो काजल अगर आप लगाना ही है तो बिल्कुल साफ सुथरा होना चाहिए। दूसरा जो है, अगर आप कुछ सुरमचू वगैरह या कोई और चीज लगाने के लिए यूज कर रहे हैं तो उसको एक से दूसरे के साथ ना लगाएं। तो यह जो है पर्सनल है, पर्सनल होना चाहिए, दूसरे का नहीं होना चाहिए।
मतलब अगर आपका है तो पर्सनल आप ही यूज करें। जी जी,
और धोने के बाद साफ सुथरा उसको मतलब वॉश करके साबुन से धो के उसके बाद ही उसको जो है टच करें आंख के साथ।
इन्फेक्शन की जिससे ना हो।
हाँ, संक्रमण का रिस्क इससे ज्यादा रहता है।
जी
और पहले जो है हमारे यहाँ जो कुकरे होते थे या जिसको हम लोग ट्रेकोमा बोलते थे वो बहुत ज्यादा था, वो बहुत कम हो गया इसी वजह से, क्योंकि इसके लिए एक कंपेन हमने चलाई है कि काजल का इस्तेमाल कम से कम करें।
जी जी। आ, हमारे एक श्रोता हैं जो फोन लाइन पर इंतजार कर रहे हैं। डॉक्टर साहब, हेलो।
हेलो।
जी जी, आप बताएं, अपना प्रश्न करें डॉक्टर साहब से।
डॉक्टर साहब नमस्ते।
नमस्ते जी।
गजराज नाम है डॉक्टर साहब मेरा।
जी जी, प्रश्न कर लें।
प्रश्न ये है, मेरी जो है ना आंखों में सितंबर में जो है ना लेफ्ट साइड में जो है ना किसी ने घूसा मार दिया था, तो मेरे को जो है ना दिखना बंद हो गया है।
हाँ जी।
दिखता है, विजन तो मेरा ठीक आता है डॉक्टर साहब, लेकिन जो दिमाग की दिक्कत बता रहे हैं डॉक्टर, जो मैंने चेक कराया ना तो दिमाग की तो मेरी एमआरआई हुई थी, एमआरआई एमआरआई के अंदर जो है ना वो डॉट डॉट्स बोलते हैं उनको, कीड़ा बोलते हैं।
हाँ जी। हाँ जी, सिस्टिसर्कोसिस।
नहीं, कीड़े थे वो, कोई कीड़ा।
हाँ, कीड़े, सिस्टिसर्कस ही होता है वो।
हाँ, वो कीड़ा सा बताया था, तो मैं इंदुराव हॉस्पिटल गया था, तो डॉक्टर साहब ने जो है ना मेरे को एल्बेंडा लिख दी थी।
हाँ जी।
तो फिर
हाँ जी, वो सिस्टिसर्कोसिस के लिए लिखते हैं।
हाँ, तो फिर वो तो जो है ना दूसरी, जब मैंने दूसरी एमआरआई कराई ना तो उसमें हट गए वो,
जी।
हाँ जी।
लेकिन मेरी रोशनी वापस नहीं आई है।
देखिए, ऐसा होता है कि जब ये आंख की जो आंख जो है वो मैं आपको बताऊं कि देखने का काम नहीं करती, आंख केवल फोटो खींचती है, फोटो खींच के दिमाग को, मस्तिष्क को भेज देती है। तो यह जो आंख से मस्तिष्क तक जाने की जो चीज है, जो नस है, वो या जो दिमाग का हिस्सा है जो देखने का काम करता है, असल में अगर उसके अंदर कोई खराबी हो जाए तो आंखें अगर बिल्कुल ठीक भी हों तो भी आदमी देख नहीं पाएगा, क्योंकि आंख का काम सिर्फ फोटो खींचना है, देखने का नहीं है। देखने का काम मस्तिष्क का है और मस्तिष्क तक फोटो पहुंचनी भी बड़ी जरूरी है।
जी।
तो आपके मुझे जो लगता है न्यूरोसिस्टिसर्कस की वजह से आपकी जो नस वो सूख गई है, तो इसका इस वक्त कोई इलाज संभव नहीं है।
नस में कुछ
लेकिन मैं आपको इसके साथ एक और बात बताना चाहूंगा कि अगर किसी भी मरीज को अगर उसकी नस सूख गई हो, उसकी वजह से नजर खत्म हुई हो, तो वो अपने डेथ के बाद नेत्रदान कर सकता है और दूसरा आदमी उनके नेत्रों से देख सकता है, लेकिन वो खुद किसी और के नेत्र लेकर जो प्रत्यारोपण के बाद उसकी नजर नहीं आ सकती है।
और ये हमारे साथ एक और श्रोता जुड़े हैं जिन्होंने मैसेज किया है, अवधेश हैं, औरंगाबाद बिहार से लिख रहे हैं, आई हेमरेज क्या होता है डॉक्टर साहब, ये जानना चाहते हैं।
देखिए, आई हेमरेज ना मेनली दो किस्म का मैं बताना चाहूंगा, या रादर तीन किस्म का होता है। जगह जगह की बात है कि कौन सी जगह पर होता है। एक तो बिल्कुल बाहर लगता है, जैसे किसी के बच्चे का नाखून लग गया, छोटी मोटी चीज है, वो बाहर लग गया, उसके लिए कोई इलाज नहीं करना हो तो अपने आप वो लाली जैसी देखने में होती है और थोड़े समय बाद वो ठीक हो जाता है अपने आप, हफ्ते दस दिन पंद्रह दिन में। दूसरा होता है हेमरेज जो आंख के पुतली के पीछे इमीडिएटली होता है, वो चोट वोट लगने से होता है अक्सर, और वो भी उसका इलाज थोड़ा करना पड़ता है। लेकिन जो तीसरा जो हेमरेज है जो सबसे ज्यादा क्रूशियल है वो होता है विट्रस हेमरेज, यानी कि पीछे के हिस्से का, लेंस के भी पीछे का हिस्सा है, जो पर्दे से जो ब्लीडिंग होती है, यह ज्यादातर सबसे ज्यादा ये मधुमेह या डायबिटीज की वजह से होती है। और इसके अलावा और भी कई बीमारियां होती है, ईल्स डिजीज वगैरह होती है और कई किस्म की बीमारियां होती हैं।
जिससे यह हो सकता है। इसमें अगर यह अपने आप जो सिस्टम ईश्वर ने बनाया है उससे 10-15 दिन की अगर थोड़ी सी ब्लीडिंग हो, थोड़ा हेमरेज हो, तो 15-20 दिन में अपने आप ठीक हो जाता है। लेकिन अक्सर इसका ऑपरेशन करके ब्लड को बाहर निकालना पड़ता है, उसके निकाले बिना आदमी को नजर नहीं आता। तो यह सीरियस बात होती है और इसके लिए स्पेशल डॉक्टर होते हैं। सभी नेत्र विशेषज्ञ भी इस काम को नहीं कर सकते।
जी, तो डॉक्टर साहब आपने कहा ऑपरेशन करने की जरूरत पड़ सकती है, तो कई बार लोगों से हमने सुना है कि गर्मियों में ऑपरेशन नहीं कराना चाहिए, रिकवरी स्लो होती है, या क्या कारण होता है कि लोग ये सोचते हैं और ये धारणा सही है कि नहीं?
देखिए, गर्मी में ऐसा कुछ नहीं है, सिर्फ इतना है। वैसे आजकल लोगों के पास, सबके पास रिसोर्सेज है, कूलर है, एसी है। बात यह है कि कुछ दिन तक, क्योंकि आंख जो है, आंखों को थोड़ा पानी नहीं आंख पे डलना होता ऑपरेशन के बाद, तो थोड़ा नहाने वगैरह, सर धोने वगैरह में थोड़ी दिक्कत होती है, थोड़ी गर्मी महसूस होती है, गर्मी से आंख में पसीना आ जाता है, तो वो थोड़ा सा इनकन्वीनियंस होती है।
अच्छा, तो गर्मियों में
लेकिन अगर आप टेम्परेचर को मेंटेन कर सकते हैं, आप घर के अंदर रह सकते हैं, आपके पास कूलर एसी है, तो इसके लिए कोई ऐसी खास समस्या नहीं है।
जी जी। आ, हमारे साथ श्रोता ला, फोन लाइन पर हैं। हेलो जी, नमस्कार।
नमस्कार जी,
जी
भारत भूषण बोल रहा जी, मुजफ्फरनगर से।
जी जी, आप अपना प्रश्न कर लें डॉक्टर साहब से।
डॉक्टर साहब, मैंने नौ तारीख को ऑपरेशन करवाया कैटरेक्ट का, तो इसमें जो दवाई दे रखी है डॉक्टर साहब ने, तो ये थोड़ा जलन कर दी।
हाँ जी, हाँ जी।
नहीं, स्टेरॉइड स्टेरॉइड तो नहीं सर, क्या नाम वो है।
एंटीबायोटिक और स्टीरॉइड नहीं, वो तो होगा ही होगा। ऑपरेशन के बाद, कैटरेक्ट के ऑपरेशन के बाद एंटीबायोटिक और स्टीरॉइड तो एक महीने तक देते ही हैं, सभी देते हैं। तो वो नॉर्मल है।
अच्छा
अगर आप उससे जलन वगैरह कुछ होती है तो उसको बर्दाश्त ही करना होगा। बस आप आंख की दवाई डाल के, एक तो आंख दवाई को फ्रिज में रखें, उससे जलन कम होएगी।
अच्छा,
दूसरा, आंख जब डालते हैं दवाई तो आप एक मिनट तक आंख को बंद रखेंगे, तो उससे उससे आपको थोड़ी सी तकलीफ कम रहेगी।
जी, तो बहुत बहुत धन्यवाद, आपने प्रश्न किया और उम्मीद है आपको जवाब भी सही मिल गया।
ठीक है सर।
और डॉक्टर साहब विकास हैं, दिल्ली में रहते हैं, उन्होंने लिखा है मेरी वाइफ की उम्र 24 वर्ष है, आंखों में बहुत पानी आता है, इसके लिए क्या करें, अभी कुछ टाइम से ऐसा आ रहा है। वैसे आपने बताया है, बहुत सारे प्रश्न हैं तो थोड़ा जल्दी जल्दी लेती हूँ। कांता गुप्ता जी ने लिखा है उज्जैन से कि मोबाइल देर तक देखने पर आंखों का प्रेशर बढ़ता है क्या?
ऑपरेशन प्रेशर तो नहीं बढ़ता, लेकिन ज़्यादा मोबाइल देखना अच्छा नहीं होता, कई और किस्म की प्रॉब्लम्स हो सकती है, स्पेशली जिसके अंदर आती है ड्राई आई और चश्मे का माइनस नंबर का बढ़ना, तो इससे थोड़ा सा परहेज करें तो ज़्यादा ठीक रहेगा।
हम्म जी।
और अगर आपको करना ही है यूज़ तो थोड़ा आंख से दूर करके रखें उसको, नज़दीक बिल्कुल नज़दीक ना लाएं।
के एल कुमावत जी सीकर राजस्थान से पूछ रहे हैं कि क्या ज्यादा नींद आना भी आंख की बीमारी का संकेत होता है?
नहीं जी, इसके साथ कोई संबंध नहीं है।
आ, मेरे चश्मे का नंबर है ट्वेंटी, क्या उससे देखता हूं लेकिन साफ नहीं दिखता, तो मैं क्या करूं? ये अभिषेक गुप्ता है लेंसडाउन उत्तराखंड से।
देखिए, अगर इतना ज़्यादा नंबर अगर होगा तो जो इमेज बनती है आंख के अंदर उसका साइज छोटा हो जाता है, तो इसके लिए इतने हाई पावर चश्मे से बहुत ही किस मुश्किलें होती हैं। इसके लिए एक तो स्पेशलाइज्ड लेंसेज होते हैं जिनको हम बोलते हैं हाई इंडेक्स लेंसेज, थोड़े एक्सपेंसिव आते हैं लेकिन वो उनसे ये प्रॉब्लम थोड़ी कम हो जाती है। इसके अलावा कॉन्टैक्ट लेंसेज जो हैं वो यूज़ करना बेहतर होता है, उनसे क्वालिटी ऑफ विजन बहुत बेहतर मिलेगी चश्मे की बजाय। और अगर आप चाहें तो कुछ ऑपरेशन भी होते हैं चश्मे को कम करने के, लेकिन वो काफ़ी रिस्की होते हैं इतने हाई पावर के लिए। तो वो आप डॉक्टर की सलाह से देख सकते हैं कि अगर आपकी आंख फिट है ऑपरेशन के लिए तो आप वो ऑपरेशन भी करवा सकते हैं।
डॉक्टर साहब, कॉन्टेक्ट लेंस आपने बताया, तो अगर नंबर किसी का है तो वो कॉन्टेक्ट लेंस यूज कर सकता है।
तो इतने हाई नंबर के लिए तो कॉन्टैक्ट लेंस सबसे अच्छी चीज़ है।
अच्छा, और अगर किसी का नॉर्मल है, जैसे हम लोग रीडिंग के लिए चश्मा लगाते हैं, तो हम अगर रेगुलर यूज में चाहें तो कॉन्टेक्ट लेंस लगाएं, कोई नुकसान तो नहीं होगा?
रीडिंग रीडिंग के लिए जनरली कॉन्टैक्ट लेंस नहीं यूज करते, लेकिन जो डिस्टेंस का नंबर होता है उसके लिए कॉन्टैक्ट लेंस यूज करते हैं, सब दुनिया करते हैं, कोई खास बात नहीं है उसमें।
तो गर्मियों में कोई खास देखभाल करनी होती है कॉन्टेक्ट लेंस जो लगाते हैं उनको?
आजकल जो कॉन्टैक्ट लेंस आते हैं वो पहले होते थे हार्ड कॉन्टैक्ट लेंसेज, तीन तीन चार चार साल लगते थे, उनको क्लीनिंग वगैरह की एक्सटेंसिव जरूरत होती थी। आजकल जो लेंसेज आते हैं इनके लिए कोई ऐसी खास केयर की जरूरत नहीं होती है। द ओनली थिंग इज कि आप ये देखें कि अगर आपका कॉन्टैक्ट लेंस लगा है तो आपको सोना नहीं है कॉन्टैक्ट लेंस लगा के, और अगर आपकी आंख में कुछ धूल मिट्टी चली गई है, आप आंधी वांधी आई है, तो उस एकदम से उसको निकाल के और कॉन्टैक्ट लेंस को भी साफ कर लिया, आंख को धो लें, वो बहुत ज़रूरी है। आंख को उंगली से रगड़ना नहीं है, अगर आपकी आंख के अंदर कॉन्टैक्ट लेंस है वो बिल्कुल भी नहीं करना, उससे आपकी आंख के अंदर जख्म होके हमेशा के लिए नज़र के ऊपर असर हो सकता है।
जी, तो बहुत ध्यान रखना है और हाइजीन और साफ सफाई पर ध्यान रखना है।
हाइजीन को बिल्कुल मेंटेन करना है, और अगर आपको धूल मिट्टी गई है तो एकदम से आंख को साफ करना है, कॉन्टैक्ट लेंस को भी साफ करना है।
हमारे श्रोता हैं जो फोन लाइन पर कुछ सवाल पूछना चाहते हैं डॉक्टर साहब आपसे। हेलो जी, नमस्कार।
मैडम नमस्ते। डॉक्टर साहब को नमस्कार।
नमस्कार जी,
डॉक्टर साहब मैं आरपी पेशेंट हूँ, दिल्ली से बात कर रहा हूँ, जाहिद नाम है मेरा।
जी
किस चीज़ के पेशेंट है?
आरपी आरपी जी जी।
आरपी के, अच्छा, रेटिनाइटिस पिगमेंटोसा, हाँ जी।
हाँ जी हाँ जी सर। तो कुछ हमारे लिए भी है कुछ डॉक्टर साहब इलाज है कुछ क्या?
देखिए, इसका इलाज तो अभी मैं कहूँगा नहीं है बेसिकली। इसके अंदर अभी कुछ ऑपरेशन चिप्स वगैरह कंप्यूटराइज शुरू हुए हैं, वो वेस्टर्न कंट्रीज में शुरू हो गए, लेकिन अभी उसके रिजल्ट अच्छे नहीं हैं और उसको बहुत ही ज़्यादा एक्सपेंसिव है, बहुत महंगे भी हैं, तो इसलिए अभी उनका अभी प्रैक्टिकल यूटिलिटी हमारे देश के लिए अभी नहीं है।
जी। जी। हाँ। अच्छा जी।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद। डॉक्टर साहब कुणाल सिंह हमें लिख रहे हैं, मैसेज करके भेजा है उन्होंने कि मेरे दादा की उम्र 73 इयर्स है और मुझे पूछना है कि उनको 2020 में कॉर्निया ट्रांसप्लांट हुआ था, लेकिन डॉक्टर ने बोला कि उनकी वेन्स वीक हैं जिसकी वजह से उनका विजन वापस नहीं आ पाया। अब चार साल हो चुके हैं इस बात को और उनकी आंखों में पानी बहुत आता है और आई प्रेशर भी ज्यादा है, तो ये समस्या का वो निदान चाह रहे हैं आपसे।
देखिए, अगर आपके जैसे जो आप वेन्स जिसको कह रहे हैं, मुझे लगता नहीं वो वेन्स होगा, वो ऑप्टिक नर्व ही होगा, यानी कि आंख की नस जो है, क्योंकि वो आंख के अंदर, ये एक खास बात नहीं है, बड़ी आम बात है कि जब कॉर्नियल ट्रांसप्लांट होता है तो प्रत्यारोपण के बाद आंख का प्रेशर बढ़ने लगता है, उससे नस सूख जाती है। अगर एक बार नस सूख जाए तो फिर दुनिया में किसी इलाज से नजर वापस नहीं आती, और अगर नस ही सूख चुकी है तो थोड़ा प्रेशर फिर ज्यादा रहता भी है, तो उसको कुछ खास करने की जरूरत नहीं है। दवाइयां जितनी कम से कम इस्तेमाल करेंगे उतना कम साइड इफेक्ट होंगे और कम जो है ना पानी आएगा। अगर नजर पूरी खत्म हो चुकी है तो दवाइयां इस्तेमाल ना करें। अगर नजर है थोड़ी बहुत फिर दवाइयां जरूर इस्तेमाल करें, उसमें बिल्कुल ही आपको गलती ना करें, क्योंकि अगर आपकी नजर है आपके दादाजी की और अगर वो प्रेशर जितना भी मेंटेन कर सकें उसको जरूर करें। लेकिन अगर आपकी उनकी नजर बिल्कुल खत्म हो चुकी है तो फिर दवाइयां इस्तेमाल करके साइड इफेक्ट और पानी वगैरह के सिम्टम्स उनको मत दें।
तो अब एक छोटा सा ब्रेक ले रहे हैं क्योंकि समय कम है, छोटा सा ब्रेक लेंगे, जल्दी से वापस आएंगे, तो लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक।
आप सुन रहे हैं विशेष फोन इन कार्यक्रम Radio Doctor.
आप सुन रहे हैं कार्यक्रम Radio Doctor अपनी दोस्त शालिनी मित्तल के साथ, और हमारे आज के Expert Dr. Manavdeep Singh हमारे साथ हैं। आप नेत्र रोग विशेषज्ञ हैं, प्रोफेसर हैं डॉक्टर RML Hospital नई दिल्ली में। डॉक्टर साहब, बहुत सारे मैसेज हैं, सबको लेना तो पॉसिबल नहीं है क्योंकि इनमें जनरल समर्स के बात नहीं है, बहुत सारी बीमारियां हैं, आंखों की तकलीफ है, तो मैं जल्दी जल्दी नाम लूंगी इन सबके क्योंकि ये शामिल हुए हमारे कार्यक्रम में, इनका धन्यवाद जरूर देना चाहूंगी। साथ ही साथ चलने से पहले, क्योंकि इन सब बीमारियों की जड़ होती है हमारा उचित खान पान ना हो या हम आंखों की एक्सरसाइज ना कर रहे हों, तो आप ये जरूर बताइएगा कि क्या खाएं जिससे कि आंख स्वस्थ रहे और कुछ एक्सरसाइजेस हों तो वो जल्दी जल्दी बता दें। मैं नाम लेती हूँ, धर्मेंद्र कुमार सिंह जी ने अयोध्या उत्तर प्रदेश से हमें लिखा है। इसके अलावा हमें लिखा है मनदीप जी ने रोहतक से, राहुल ने न्यू दिल्ली से, सुशील ठाकुर जी का तो मैंने लिया था प्रश्न, उन्होंने दोबारा से किया है। ओम प्रकाश खंडेलवाल जी का भी लिया था प्रश्न। सीतामढ़ी बिहार से प्रकाश कुमार जी ने लिखा है। इसके अलावा लिखा है हमें हरियाणा डिस्ट्रिक्ट करनाल से वाल्मीकि मंदिर, इन्होंने अपना एड्रेस लिखा है। लिखने वाले का नाम मुझे जोगिंदर सिंह इन्होंने लिखा है। आलोका जी ने लिखा है हमें नोएडा से। और इसके अलावा हमें लिखा है किशन लाल जी ने, इन्होंने अपनी उम्र भी लिखी है 75 इयर्स। इसके अलावा प्रेमपाल सिंह ने दिल्ली से हमें प्रश्न किया है। ये सारे ही प्रश्न हमें प्राप्त हुए हैं। सरिता जी ने मेरठ से, और इसके अलावा सिधौली सीतापुर से यासीन जी हमारे साथ जुड़ी हुई हैं, इन्होंने भी प्रश्न किया है। सुरेश पाल जी ने हमें प्रश्न किया है दिल्ली सुल्तानपुरी से। इन्होंने बहुत सारे प्रश्न, अभी समय हमारे पास नहीं बचा है सर, हम सिर्फ ये चाहेंगे कि आप हमें उचित देखभाल अपनी आंखों की और खान पान और एक्सरसाइज पर बताएं।
देखिए, मैं सबसे पहले ये बताना चाहूंगा कि इसमें से ज्यादातर जो सवाल हैं जो मैं देख पा रहा हूँ तो पर्सनल है, इंडिविजुअल है।
जी जी हाँ जी,
इंडिविजुअल सवालों का जवाब देने का कोई हम दे नहीं पाते हैं कि उसके लिए, क्योंकि चेकअप की जरूरत होती है।
बिल्कुल
तो आपसे सबसे मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप किसी नेत्र विशेषज्ञ को जाके दिखाएं और दूसरा एक सवाल मैं ज़रूर लेना चाहूँगा, वो किसी के काले धब्बों के बारे में था।
बिल्कुल सही कहा सर। हम्म। हाँ जी।
आंख के आगे काले धब्बे नजर आते हैं तो वो जो है चीज़ 98-99% जो है वो उसका कोई मतलब नहीं होता, ये उम्र के साथ अपने आप होते हैं और अपने आप खत्म हो जाते हैं।
जी।
लेकिन एक परसेंट जो केस होते हैं, एक या दो परसेंट उसमें प्रॉब्लम जिसमें होती है वो बहुत सीरियस होती है। इसलिए ये सभी लोग जाके डॉक्टर को दिखाएं ज़रूर।
हम्म।
और ख़ास तौर पे अगर आंख के आगे किसी को फ्लैश भी नजर आती है कि लाइट नहीं है फिर भी लाइट नजर आती है, तो उसको ज़रूर दिखाएं। बेशक 99% चांस ये है कि वो बिल्कुल ठीक रहे होंगे, कुछ भी नहीं होगा।
जी।
और बाकी आप खान पान के बारे में बताया कि गर्मी में खास तौर पे हाइड्रेशन को ध्यान रखें, पानी पिएं, शिकंजवी बना के पिएं, नमक जो है आजकल फैशन बना हुआ है कि नमक कम लेना है, लेकिन गर्मी के अंदर नमक की बहुत अहमियत होती है।
हम्म हम्म।
गांधी जी ने नमक सत्याग्रह इसीलिए किया था क्योंकि हमारे जो गर्म देश होते हैं इनके अंदर नमक की हमें बहुत ज़रूरत रहती है। तो शिकंजवी बना के पिएं, पानी पिएं, ठंडा पानी पिएं और आंखों को धोएं, आंखों का बाहर जाएं तो आंख के साथ आंख को धोएं, ठंडा रखें, आंख को बर्फ लगाएं आंख के ऊपर, ये सब चीज़ें हैं, इनका ध्यान रखें। और खाने में जहाँ तक सवाल रहता है कि आजकल पीले फल हैं, आम वगैरह हैं, ये सर्दी में गाजर आएगी, तो ये जो चीज़ें हैं जिनके अंदर विटामिन ए की क्वांटिटी ज़्यादा होती है, दूध और अंडा, ये सब चीज़ों के अंदर जो एसेंशियल विटामिन होते हैं आँख के लिए, आँख की सेहत के लिए, वो अच्छे होते हैं।
हम्म।
बाकी आँख के लिए आपने एक्सरसाइज के लिए पूछा, जनरल एरोबिक एक्सरसाइजेज जो होती हैं वो आँख के लिए बिल्कुल अच्छी रहती हैं, उन्हीं से जो है आँख के अंदर प्रेशर भी कम रहता है और आँख की सेहत भी ठीक रहती है। लेकिन आँख के लिए कोई स्पेशल एक्सरसाइज जो है उसका कोई नहीं होती है, अनलेस की कोई खास किस्म की बीमारी होती है, जैसे स्क्विंट वगैरह में कुछ एक्सरसाइज करवाई जाती है, अदरवाइज आंख की कोई खास एक्सरसाइज, स्पेशल एक्सरसाइज नहीं होती है।
जी जी डॉक्टर साहब, बहुत जल्दी जल्दी और बहुत सारे प्रश्नों के आपने जवाब दिए, समय कम पड़ गया हमें आज के प्रश्नों को शामिल करने के लिए, तो हम सभी श्रोताओं का बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं जो फोन के माध्यम से, मैसेज के माध्यम से हमारे साथ जुड़े, और खास धन्यवाद Dr. Manavdeep Singh जी का जो कि नेत्र रोग विशेषज्ञ हैं, डॉक्टर RML Hospital नई दिल्ली में। आप यहाँ आए, समय निकालकर इतने प्रश्नों का जवाब दिया, स्वीकार करें शालिनी मित्तल का नमस्कार। नमस्कार डॉक्टर साहब।
नमस्कार जी, शुक्रिया।
अभी आप आकाशवाणी दिल्ली से विशेष फोन इन कार्यक्रम Radio Doctor सुन रहे थे। कार्यक्रम की प्रस्तुतकर्ता थी शालिनी मित्तल।